दोस्तों, अगर बात करें अपने भारत देश की तो अपना देश तमाम रहस्यों से भरा पड़ा है। बहुत सारे ऐसे रहस्य हैं जिनका आज तक पता नहीं लगाया जा सका। एक ऐसा ही रहस्य है जो देश की एकलौती नदी जहां पर पानी के साथ बहता है सोना, कई साल से लोगों की कमाई का बना हुआ है जरिया। भारत में 400 से भी ज़्यादा छोटी बड़ी नदियां बहती हैं। देश भर में बहती हुई इन नदियों की कुछ न कुछ खासियत है, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी नदी के बारे में बताने जा रहे हैं जो सोने की नदी कहा जाता है। जी हाँ, यहाँ पानी में सोना मिलता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि सैकड़ों सालों बाद भी वैज्ञानिकों को यह पता नहीं चल पाया कि इस नदी में सोना क्यों बहता है। यानी इस नदी का सोना वैज्ञानिकों के लिए अभी भी रहस्य बना हुआ है। हम बात कर रहे हैं झारखंड में बहने वाली स्वर्ण रेखा नदी की। नदी में पानी के साथ सोना बहने की वजह से इसे स्वर्ण नदी के नाम से जाना जाता है। झारखंड में कुछ ऐसी जगहें हैं जहां स्थानीय आदिवासी इस नदी में सुबह जाते हैं और दिन भर रेत छानकर सोने की कण इकट्ठा करते हैं। इस काम में उनकी कई पीढ़ियां लगी हुई हैं। तमाड़ और सारंडा जैसे इलाके ऐसे हैं जहां पुरुष, महिलाएं और बच्चे सुबह उठकर नदी से सोना इकट्ठे करने का काम करते हैं। ये नदी झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में बहती है और इसका उद्गम झारखंड के रांची शहर से लगभग 16 किलोमीटर दूर है। इस नदी से जुड़ी हुई एक हैरान कर देने वाली बात यह है कि रांची स्थित ये नदी अपने उत्तम स्थल से निकलने के बाद उस क्षेत्र की किसी भी अन्य नदी में जाकर नहीं मिलती है, बल्कि यह नदी सीधे बंगाल की खाड़ी में गिरती है। मीडिया रिपोर्टर्स के मुताबिक यहाँ रिसर्च कर चुके कई भूवैज्ञानिकों का मानना है कि ये नदी चट्टानों से होकर आगे बढ़ती है और इस वजह से इसमें सोने के कण आ जाते हैं। हालांकि इस बात में कितनी सच्चाई है, इस बात का पता आज तक नहीं लगाया जा सका है। स्वर्ण रेखा की एक सहायक नदी करकरी की रेत में भी सोने के कण मिलते हैं, जबकि कुछ लोगों का यह भी कहना है कि स्वर्ण रेखा नदी में जो सोने के कण पाए जाते हैं वह करकरी नदी से ही बहकर आते हैं। नदी की रेत से सोना इकट्ठा करने के लिए लोगों को दिन भर मेहनत करनी पड़ती है। आदिवासी परिवार के लोग दिन भर पानी में सोने के कण ढूंढने का काम करते हैं। दिन भर काम करने के बाद आमतौर पर एक व्यक्ति एक या दो सोने के कण ही निकाल पाता है। एक कण को बेचकर 80 से 100 रुपए कमाते हैं। इस तरह सोने के कण बेचकर एक शख्स औसतन महीने में पाँच से आठ हजार रुपये ही कमाता है। तो दोस्तों, हमारी ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और भी इसी प्रकार की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।